नमस्कार दोस्तों, और आईपीएल 2024 के रोमांचक मुकाबले में आपका स्वागत है। दोस्तों, गुजरात टाइटंस और राजस्थान रॉयल्स के बीच का मैच आखिरी ओवर तक रोमांचक रहा। राजस्थान ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 20 ओवर में एक रन बनाए। गुजरात टाइटंस की शुरुआत अच्छी रही, लेकिन बीच में विकेट गिरे और एक समय पर टीम 17 ओवर में 145 के स्कोर पर संघर्ष कर रही थी। लेकिन फिर राशिद खान ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए मैच का रुख बदल दिया। उन्होंने 11 गेंदों में 24 रन बनाए और आखिरी ओवर में जब राहुल तेवतिया रन आउट हो गए और एक गेंद में दो रन की जरूरत थी, तब उन्होंने अवेश खान की गेंद पर चौका लगाकर गुजरात को जीत दिला दी। ये गुजरात टाइटंस की इस सीजन में पहली जीत थी और राजस्थान रॉयल्स को अपना पहला मैच गंवाना पड़ा। इसके बाद सभी गुजरात के खिलाड़ी राशिद खान को बधाई देते दिखे और कप्तान shubhman gill भी पूरे जोश के साथ राशिद खान से गले मिले और उन्हें इस शानदार शॉट और जीत पर बधाई दी।